नमस्कार छात्रों, मैं सुरेंद्र चौरसिया वीएस अकादमी विद्यालय के जो भी छात्र हैं एवं देश के अन्य विद्यालयों जहाँ पर जहाँ पर अयांश Hindi पाठमाला की पढ़ाई होती है, मेरे वाणी पर ध्यान दें। मैं सातवें वर्ग के पुस्तक को पढ़ा रहा हूँ, जिसका प्रथम पाठ है। पाठ का नाम है है नमस्कार उनको। हम नमस्कार उन्हीं को कर सकते हैं, वही नमस्कार के योग्य हैं जिनका हृदय पवित्र है, जिनका हृदय शुद्ध है, वही नमस्कार कराने के योग्य हैं। डॉक्टर गीता रानी कवयित्री का भाव है कि है नमस्कार उनको जिनका मन पावन है, उन्हीं को नमस्कार है। मैं उन्हीं को नमस्ते कर सकता हूँ जिनका हृदय पवित्र है, मन पावन है, जिसमें बहती है प्रेम धार, जिसके हृदय में प्रेम की धार बहती रहती है। अगर जो प्रेम रहित है, स्नेह रहित है, पवित्र जिनका हृदय नहीं है, वो नमस्कार के पात्र नहीं है। चित्त मृदुल और हृदय उदार, और मन जो है मृदुल होना चाहिए और हृदय भी उदार होना चाहिए, दिल भी उदार होना चाहिए, दूसरे का कल्याण करने वाला होना चाहिए। हर प्राणी से है जिन्हें प्यार, हर प्राणी से जो स्नेह करते हैं, प्यार करते हैं, करुणा से जो है ओत प्रोत, जिनके अंदर दया भावना करुणा ओत प्रोत है, भरा हुआ है, उनसे ही लगती ये सृष्टि मन भावन है। उन्हीं से ये सृष्टि सारी लगती है कि मन भावन है, मन को लुभाने वाली है। है नमस्कार उनको, उन्हीं को नमस्कार है जिनका मन पावन है, पवित्र है, शुद्ध है।
दूसरा स्टेंजा है, जो निर्बल के हित साधन में आज जुटते हैं, जो असहाय हैं, निर्बल हैं, उनके कल्याण में जो आकर जुट जाते हैं, उनको हर साधन देते हैं। जो सत्य की रक्षा हेतु मर मिटते हैं, सत्य का जहाँ रक्षा हो, सत्य के रक्षा के लिए अपने को कुर्बानी देते हैं, समर्पित कर देते हैं। जीते जी भले उन्हें न कुछ सत्कार मिले, ज़िंदा रहने पर भले उनको आदर नहीं मिले, सत्कार नहीं मिले, पर उनको देव सहायक और अवतार मिले। देवता उनके सहायक हो जाते हैं और देव का ही अवतार उनका हो जाता है। वह स्वयं प्रभु की महिमा का शुभ गायन है। वे ईश्वर के महिमा का उनके अंदर जो खूबियाँ हैं, उनका जो शुभ गायन करते हैं, है नमस्कार उनको जिनका मन पावन है। स्व, वह स्वयं प्रभु की महिमा का शुभ गान करते हैं, जो वो नमस्कार के पात्र होते हैं। जो हर जीवों के कल्याण का बात सोचते हैं, वो नमस्कार के पात्र होते हैं, जिनका हृदय पवित्र है, पावन है। तीसरा है, छल कपट द्वेष पाखंड से। छल नहीं होना चाहिए हृदय में, पाखंड नहीं होना चाहिए, कपट नहीं होना चाहिए, दूसरे से घृणा नहीं होना चाहिए। जो कोसों दूर रहते हैं, सद्भावना शुभ और मैत्री से भरपूर रहें, उनके अंदर सच्ची भावना हो, सही भावना हो और शुभ मैत्री से भरपूर रहें, शुद्ध मित्रता हो, सबको अपना समझते हों। जो हंसकर शत्रु को भी क्षमा करें, अगर दुश्मन भी सामने आ जाए उसको भी हंसकर अगर क्षमा कर देते हैं तो संसार के सुख साधन से जो न मोह करें, संसार में जितने सुख साधन हैं उनसे मोह नहीं करते हैं, उसको अपनाते नहीं हैं। है भीतर जो आलोक उसे वह पा जाएँ, जो भीतर आलोक है, प्रकाश है, उसको वो प्राप्त कर लें, पा लें। तीनों ही लोक तब सम्मुख उनके झुक जाएँ, तब समझें कि तीनों लोक जो है उनके सामने आकर नतमस्तक हो जाता है, झुक जाता है। और मैं भी उनकी कृपा दृष्टि का अभिलाषी हूँ। मैं अभिलाषा रखता हूँ, इच्छा रखता हूँ अपने हृदय में कि मैं भी वैसा ही बनूं, वैसा ही करूँ, मन को पवित्र रखूं, शुद्ध रखूं। दिखते साधारण पर वे साधारण लगते हैं, साधारण हैं वे। सच्चे नृप राजन हैं, वही सच्चे राजा हैं, राजन हैं, राजकुमार हैं। है नमस्कार उनको जिनका मन पावन है। इसलिए कवि कवयित्री डॉक्टर गीता रानी कहती है कि वही नमस्कार के पात्र हैं, नमस्कार के योग्य हैं जिनका मन पवित्र है। धन्यवाद छात्रों। लॉकडाउन का पालन करते हुए सरके, सरकार का आदेश है, घर के अंदर रहें और लाभ उठाते रहें। मेरे इस वीडियो को ध्यानपूर्वक देखें, लाइक भी करें और दूसरे का भी हेल्प करें, मदद करें, उसे प्रेरित करें कि वे भी इसे लाभ उठावें। कहीं से भी प्रश्न आएगा आप बना सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।